जैसे कि अब तक हम लोग काफिर बार न्यूक्लियस के स्ट्रक्टर के बारे में डिस्कस कर चुके हैं कि जो न्यूक्लियस है वो बिसिकरी प्राटॉन और न्यूट्रॉन के यह होता है उतने ही नंबर्स में होता है वह आपके पास हमें क्यों कोई बैस पाटिकल करनें के लिए इस न्यूकलियस का जो mass होना तो यह चाहिए था कि equal होना चाहिए था proton के mass और utron के mass येक लेकिन हुआ क्या क्या जब इसे find-out क्या गया तो ये जू nucleus का mass है कम निकला as compared के proton और Neutron के mass के combination के अब इसके explanation क्या पेश की गई इसकी पेश की गई जो कि Einsatz high the energy है उसे उसने बताया कि mc square के equal है मतलग यह कि जो मैस है वो energy में और जो energy है वो मैस में convertible है अब क्या हुआ कि न्यूक्लिस की formation के दौरान कुछ मैस हो है वो न्यूक्लिस की formation के दौरान अज़र energy utilize हो जाता है जिसकी वज़ाद से न्यूक्लिस की मैस में कमी आ जाती है और मजमूरी तोर पे proton और neutron जो के न्यूक्लियों से हैं उनकी atomic मैस से कम उसका मैस जो है वो निकलता है तो इसकी वज़ा एक तो Einstein में बता दी कि भरी जो मैस है वो energy में और energy जो है वो मैस में तकदिल हो जाता है और दाहिर सी है न्यूक्लिस की कंस्रक्शन में कुछ ना कुछ ना कुछ तो energy required हुई होगी ना न्यूक्लिस के बनने के दोरान जो कि प्रोसीडर जनला होगा तो उसमें जो energy utilized हुई वो इसी मैस में से कुछ amount में लीगी जैसे कि हम लोग जब न्यूक्लिस के बारे में पड़ा था तो देखा था कि मुझमूवी तोड़ पर जो atomic मैस था uranium का वह ज्यादा था इस प्रिप्टन क्यों क्योंकि वहां पर कुछ मैस जो है energy की form में utilize हो जाता है तो एक ऐसा reaction जिसमें क्या होता है कि आपका जो मैस है वो energy में convert हो जाए उसे आप कहते हैं कि यह आपके पास जहें से आप mass defect कहते हैं तो यह वाला reaction हमारे पास mass defect हो गया जिसमें क्या हुआ कि हमारा कुछ मैस जो है वो न्यूक्लिस की construction के दौरा और उसके बनने के दौरा energy की form में emet हो जाता है इस वजरë से जो mass निकलता है अब अगर हमें इस mass defect के बारrika learn कर ना ओकि कितना mass में कमी हाती है जिसे हम लोग mass defect कहते हैं इसे और हम लोग और हम लोग जोने find out करना हो सो यह अराम से find out कर सकते हैं मैस सपस mass defect जागया और mass defect जो है वो equal हो जाता है mass of nucleons minus mass of nucleus अब अगर इसे में एक reaction की formula लिखुँए एक formula की form में तो ऐसे लिख सकती हूँ कि यह इसे मैं मुझीद अगर easy करके लिखना चाहूँ तो आप उसमें दोनों को क्या कर सकते हैं Z को भी N की form में लिख सकते हैं वो आपके लिए और ज़्यदा easy होज़ेगा basically इसमें अब जो मेरे पास यह है M यह जो M जिसमें मैंने लिखा है यह मेरे पास mass of nucleus है जिसे मैंने यहाँ पे लिखा है ZMP यह basically मेरे पास mass of proton है mass of proton जिसके बार में मुझे मालूम है कि मैंने first lecture में जो इस chapter को start कराया था तो हम अगों ने nucleus के बार में study करते हुए बताया था कि अगर हम AMU में represent करें तो 1.007 A25 AMU जो है हमारे पास proton का mass आ जाता है similarly जो MN है यह हमारे पास mass of neutrons है क्योंकि मैंने बात की है कि neutron neutral particle तो है लेकिन इसका mass जरूरू होता है और इसका mass है वह 1.08665 AMU होता है तो यह हमारे पास mass of proton भी आ गया और mass of neutron भी आ गया अब बात बचली है कि यह Z की है और यह N की है Z basically है कि आपके पास कितने number है आपको basically number बताना है number of proton जितने number of proton है 2 है 3 है 4 है उसको multiply करना है proton के mass से similarly जो N है आपके पास यह N जो है यह number of neutron है आया कि कितने number of neutron है जो उस नेटलेस के अंदर मजूद है उसको उसके atomic mass से multiply करना है for example अगर मैं hydrogen की example लेकर आपको बताऊ तो hydrogen में आपको मालूम है कि hydrogen में तो सिर्फ आपके पास एक proton आ जाता है और आपके पास कोई भी neutron नहीं बचता तो इस वक्त इस चीज़ को भी hydrogen की जगह कोई और example consider करते है for example deuterium को लेते हैं जिसके बारे में हमें मालूम है कि hydrogen का यह isotope है लेकिन H12 है इससे हमें यह मालूम है कि nucleus के अंदर जो है एक proton है और एक ही neutron है हमारे पास neutron तो आ गया और जितने number of neutron है उनको neutron के मैस के साथ जो है आपने multiply करना है फिर इनके addition को यानि के combination को minus कर दो जो nucleus का mass है जो कि आपने मालूम की है अब क्या होता है कि हमें मालूम है कि proton का मैस है जिसके भी हमसे बात किये कि वह 1.007825 है similarly यहां पर कितना number था उसका number है जो कि हम लोग थे deuterium के example consider किया है similarly यहां पर neutron भी 1 है और neutron को किसे मालूम multiply करना है neutron का मैस है जो कि हमने भी बात किये कि हमाहाँ पास 1.008665 amu है तो इन दोनों का addition है उसे subtract कर देना है जो mass आपनी nucleus का experimentally calculate किया है अब जो हम लोग nucleus की mass की बात करते हैं और वह भी deuterium के तो हमें mass का mass होता है उसके nucleus का mass वह हमारे पास तक्रीबन आ जाता है यहां पर कि मैं लिख दू तो वह हमारे पास 2.014102 है यह हमारे पास dueuterium का mass आ गया तो इस तरीके से हमारे पास क्या आ जाता है कि आया कि मैस में कितनी कमी आई हुए जब हम लोग इनका सफ्राक्षान लेते हैं तो हमारे पास अक्रीपन आज़ाएगा यह वह 0.002388MU आजएगा यानि कि हम उसे यह बता सकते हैं बलकि यू नहीं हमारे पास यहां पर जिस्ट यू आना शाहिए इनके हमारे पास यहां प यह रेक्षन है जिसे हम लोग कहते हैं कि हम लोग इस तरीके से मालूम कर सकते हैं इसके साथ इसाथ हमारे पास होती है इनर्जी जो बाइनदिंग इनर्जी ओती है यह binding energy basically हमारे पास nucleus के अंदर मुझूद proton और neutron की energy होती है और neutron और proton को आपस में separate करने के लिए जो energy required होती है उसे हम लोग binding energy कह देते हैं मतलब यह बताने के लिए कि आपस में कितने strongly attracted जुड़े होए थे हैं उनको आपस में split करने के लिए जो energy required होगी आप उसको binding energy कह सकते हैं यह आप दूसी तरीके से यह भी कह सकते हैं कि nucleus को breakdown करने के लिए nucleus को जाए से बाते आपने breakdown करना तो basically आपको proton और neutron को breakdown करने हैं इनको आपस में separate करने तभी आप जब इसे separate कर लेंगे तो आपका nucleus breakdown हो जाएगा तो nucleus की breakdown के जो energy required होती है उस energy को basically उस amount of energy को हम लोग कहते हैं कि यह binding energy है क्योंकि जतनी जादा energy आपको required होगी उसी से आप बता सकते हैं कि nucleus की binding strong in nucleus के अंदर उसकी जो components है या उनकी जो binding है वो नहीं है अब अगर हम इस binding energy के बार में find out करना हो कि हमें यह मालूम करना हो कि कितनी amount binding energy required है तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि यह binding energy जो e है इसे हम e से represent करते हैं इसे हम लोग e b लिख देते हैं binding energy अगर इसे हमें मालूम करना हो तो जो हमाँ आपस mass defect आया है delta m जिसे हमने जिसे represent किया था इस पूरे के पूरे function को 931 से multiply कर दें तो यह हमारे पास उस amount में energy निकला दे ही विसक्री हमाँ पस kilojoule में energy मिल जाते हैं हमें क्योंकि मैंने जब last में mass defect के बारे में किया था जिसे के भी पीछे हम लोग करकर आए हैं तो वहाँ पे हम लोग उने शे यू से represent के यू भी एक energy का unit होता है और अगर उसे में जूल में convert करना चाहूं तो मैं लिख सकते हूं यहाँ आप उसे जो है मेगा इलेक्ट्रों वोल्ड में तब्दीर करना चाहें तो उसे आप लिख सकते हैं कि आपके पास 931 मेगा इलेक्ट्रों वोल्ड के एक्वल आ जाता है तो यहाँ पर अगर आप उसे multiply करेंगे जो आपका मेहस डिफिक्ट आया उसे 931 से multiply करेंगे बिसिकली यू की जगा अगर आप यह replace कर दें तो आपके पास क्या चीज़ आजएगी आपके पास binding energy आजएगी आपको पता चल जाएगा कि इतनी amount में आपके पास है यह energy जो है required होगी nucleus को breakdown करने के लिए जैस में यूपी जोगा 931 प्लेश कर दूँ तो basically यह जो चीज़ है यह binding energy निकल आएगी और binding energy जो मेरे पास आएगी यह mega electron volt के अंदर आएगी यह मुझे यह बताएगी कि इतने volt energy or required है इस nucleus को breakdown करने के लिए इसकी component जो है neutron और proton को separate करने के लिए आपको maximum इतनी energy required होती है जो कि 2 2.224 mega electron volt है इतनी जदा आपको energy required होगी तब जाके आपका जो nucleus है यह breakdown होगा तो इसे हम लोग कहते हैं कि यह binding energy है और अगर हमारे nucleus का mass nuclearon के mass से कम आए तो वह इस तरह से आता है कि हमारा जो mass है वो energy की form में convert हो जाता है जिसे हम लोग कहते हैं कि हमारे पस mass effect है तो यह दोनों यह ताकि हम लोग जो है nuclefion को आसानी से समत के